तो दोस्तों इससे पहले मैंने आप लोग के लिए इंटर्वियू से रिलेटर कुस्चिन जो बनाये थे वो एक्चुली क्या है कि कंपणी में पूछा गया कुस्चिन था तो इतने लड़के लोग का सेलेक्शन भी होगी आप बड़े-बड़े कंपणी में तो दोस्तों और अहर भी हम आप लोग केलिए जो बना रहे हैं जो भी कुस्चिन पूछा गया है तो इसको हम लोग करते हैं यह पार्ट्ट्री है तो यह प्रतेर चल रहा है तो अगर आप वीडियो को सब्स्राइब लिए जो जुब है उन सभी लोग के लिए जो बहुत ही इंपपोर्टन इसन है और उन सवी लोग के लिए बहुत पैदावनवाइए ओकै दोस्तों तो जो भी कर चुके हैं और यजा नग कर सकते हैं वह उबी सी शक्र Fayisstay हो जो ओप्सक्टे हैं तो कि दूस्तों तरह चीज़ी आपको बताना है इसके बाद आप attending आप birth इपाのは पामि सिफ कि आ ृपिन के लिए प्रुटन घ्याइए क्योंकि यह कंपञे बाद आप network तो क्या है the difference between maximum limit size and minimum limit size called tolerance मतलब जदी कोई job 20 diameter का job है उसमें tolerance दे दिये plus minus 0.02 तो किस-kis size को बनाएंगे तो मेरा job जो है चलेगा मतलब accept होगा 19.98, 19.99, 20.01, 20.02 मतलब tolerance कतरा निकिलेगा 0.04 चार गो है न यहापर देख रहा है तो इसका हम लोग कैसे निकालते हैं 20 प्लस 0.02 जोड देगा और 19 प्लस 9.8 को महनेश करेंगा तो 0.04 आएगा answer इसका मतलब चार गो है 19.98, 19.99, 20.01 और 20.02 तो यह आपका tolerance का अंदर में जोड बनेगा यह आपका acceptable है बागे साफ reject next तीसरा नमबर, have you worked in CNC क्या आप CNC में काम कर चुके हो अगर काम किये हैं तो yes बोलना है अगर नहीं किये हैं तो नहीं बोलना है four नमबर, safety device in CNC button मतलब CNC में क्या क्या ऐसा safety होता है जो आप रोक सकते हैं reset button हो गया, emergency button हो गया, stop button हो गया, तो यह सारा चीज जो है आप अपात काली निसीती में बंद कर सकते हैं यह कोई भी जरुत काम पर यह था आप अचानाक में बंद कर सकते हैं पाचो नमबर, how will you work here if no experience, अगर आपके पास experience नहीं है तो आप कैसे काम कीज़ेगे यहाँ पर, हम आप कैसे select करेंगे तो training करके, seeing, understanding, यह सारे सीज करके आप काम कर सकते हैं देख करके, सोच करके, समझ करके, ठीक है, यह तो आपको company बहुत training देदेगा, ठीक है तो कुछ दिन के लिए training देदेगा, उसमें आप कर पाईएगा ओके दोस्तों, तो इस तरह बोलना है, can you operate machine, क्या आप machine चलाए हो, जो भी machine दिया जाएगा, आप चला सकते हो, यह चलाए हो, तो बोलना है yes, क्योंकि आप training किये हैं, पढ़ाई किये हैं, तो yes बोल देना है, ठीक है, इसमें संकोच ने करना है, dot ने करना है, next, what problems comes in which machine, मतल है, hydraulic alarm होता है, PLC alarm होता है, axis ओला alarm होता है, home position ओला alarm होता है, reference mode ओला alarm होता है, battery low alarm होता है, यह सारा चीज़ आपको बताना है, अगर आप जानते हैं, तो जरूर बताईएगा, उसी में आपका confidence बलेगा, और वो समझे हैं कि हाँ, यह काम किये हैं, लड़का training किया हुआ है, और लिबर इंगेज नहीं होता है, यह सारा चीज़ प्रोब्लम आता है, next, अभी हम लोग next क्या करेंगे, what is quality, quality क्या है, it is the degree to which an object satisfies a specified set of requirements, मतलब कोई जो बनाते हैं, अपका जो customer है, उसको आप satisfied करेंगे, मतलब एह ही तो है quality, अब अच्छा बनाते हैं, अच्छा विक्री होता है, अच्छा सप्लाई होता है, जोब, यमाल, जितना आप लाखों क्रोडों में आप सप्लाई करते हैं, तो यही तो है quality, उसको satisfaction है, next, नौन नबर बोल रहा है कि, have you made job in training, period and what quality, क्या आपने training के दारान बहुत सरे job बनाए हैं, तो yes, हमने बनाए है, तो कैसे quality बनाए हमने, हमने बनाए है, fitting job बनाए है, तो fitting हो रहा है, बहुत अच्छी तरह से, और surface finish भी बहुत बढ़िया है, मतलब देखने में look बढ़िया है, next, tool wear, मतलब यह जो हम यह त्रिबू जैसे बनाए है, वो एक tool है, चलते चलते अगर इसका corner point, मतलब cutting edge घिस जाता है, यही तो ह फिर, उसे में हम लोग क्या करेंगे, CNC machine के tool wear offset में जाकर के, हम लोग प्लास में input करते है data, 11 नमर में बोल रहा है, MDA क्या है, manual data input, मतलब manual में हम लोग program को रान कर सकते है, spindle on कर सकते है, coolant on कर सकते है, spindle बंद कर सकते है, यह सारा चीज काम कर सकते है, manual data input, tool change, 12 नमर, तो क्य करते हैं, M06 और tool जितना चाहिए, वो नमर लिग देना है, और start button दबा दिएगा, तो क्या होगा, tool automatic change होगा, लेकिन M06 डालना होगा, क्योंकि यही है code जो tool को change करता है, तेरा नमर, RHS का मतलब क्या होता है, right hand side cutting tool, मतलब जो right side left के और cutting करते हो जाता है, उसको हम लोग बलते है, RHS tool, चौदा नमर, how to identify machine breakdown, machine breakdown हुआ है, कैसे पता चलेगा, या तो alarm आएगा, damage होगा, jam होगा, sound आएगा, या accuracy नहीं बनेगा, या तो machine जो है, सही तरह से run नहीं होगा, ये साब कारान से हम लोग पता लगा सकते हैं, कि machine breakdown है, next, अगला है, job falls from chuck, what will you do, मतलब अगर chuck में job लगा हुआ है, काम करते हैं गीर गया है, तब क्या करोगे, job को उठाओगे, resetting करोगे, true करोगे, या replace करो, मतलब जोब बदल दोगे, ये सारा ची आपको बुलना है, pressure gauge देके हो, क्या होता है, ये जैसे हम लोग dealing किये हैं, boring किये ह बहुत करते हैं, तो pressure, 20 में रहता है, pressure देकर हम लोग करते हैं, तो ये भी pressure gauge हम लोग कर सकते हैं, है ना, या किसी भी hall की ये सता पर हम लोग सा pressure देख सकते हैं, ये भी dial test indicator की तरह ही रहता है, okay, next 17 number, have you seen lubrication in CNC machine, क्या आप देखे हैं, हाँ देखे हैं, क्योंकि lubrication automatic होता है, yes machine not running, what will you do, maintenance part है, ये maintenance part का question पूछा गया था, तो क्या कर रहे हैं हम लोग, check electrical connection, neutral देखेंगे, gearing देखेंगे, lubrication देखेंगे, alarm देखेंगे, liver देखेंगे, ये सारा चीच आपको check करना है, कि कहाँ fault है, है ना, उससे सो आपको पता लगा सकता है, कि fault कहा है, और क्या क्या प machine तो चलेगा, लेकिन उसका part जो है, गिस जाएगा, और बहुत ज़्यादा major problem आ सकता है, इसलिए कभी भी तेल, अगर lubrication oil नहीं है, तो नहीं चलाना है, हमें सध्यान रखना है, 20 number है, block speech in CNC, मतलब, block speech क्या है, skip CNC machine में, program not read in automatic run, मतलब, किसी भी program के बीच में, अगर आपको program line नहीं चलाना है, तो उसको क्या किजेगा, skip कर दीजेगा, और क्या करेगा, automatic चला दीजेगा, तो वो line जो है, automatic चलेगा, लेकिन वो line आपका read नहीं करेगा, मतलब, वो line काम नहीं करेगा, उसको बोलते है, program जो है, block skip करते हैं, okay, next, optional stop used in CNC where, कहां पर use किया जाता है, यह program के last में दे सकते हैं, ताकि दूसरा program चल सके, यह थोड़ा दिर के लिए रुखेगा, है ना, थोड़ा दिर रुख जाएगा, इसके बाद जो है, अन्य program चालू होगा, मतलब, M01 हम लोग डाल देते है, program के last में, M30 नहीं डालते हैं, okay, तो वहाँ पर डाल दीजेगा, क्य जो है, run नहीं करेगा, लेकिन आप जो offset लिए है, program बनाएं, उस अनुसार जो है, tool movement जरूर होगा, path so करेगा, tool movement जरूर होगा, आपको दिखाई देगा, कि हाँ, सही में program run कर रहा है, ठीक है, बागी सा operation नहीं होगा, next, what is program in CNC, CNC में program क्या करता है, set of instruction is called program, इसको बोलते हैं definition, तो जितना भी आप program बनाते हैं, program के थुरू जो है, job बनाते हैं, जैसे drawing रहता है, उसका नुसार, एक बार program सेट करता होगे, तो automatic continuous चलते रहेगा, इसलिए बोलते हैं, set of instruction is called program, gcode और mcode क्या है, gcode, geometry code है, tool path को दिखाता है, mcode, machine code है, ठीक है, और ये machine को control करता है, क्या होता है, rapid reverse, g-zone क्या होता है, linear interpolation, tool को सीधा movement कराना है, m03 क्या है, spindle rotate in clockwise direction, okay, अब हम लोग next करते हैं, m04 क्या है, spindle को rotate करना है, anti-clockwise direction, कहीं क्या पर लिका रहता है, ccw, मतलब counter clockwise direction, एक ही चीज़े, confuse नहीं होना है, m05 spindle को stop करना है, what is father, last time पूजा गया था, एक student से, कि आपके father क्या है, वो एक किसान है, इसके बाद mother क्या है, cia housewife, वो एक greenie है, मतलब घर में काम करते हैं, और sister क्या करते हैं, वो intermediate पढ़ाई करते हैं, अगर intermediate में पढ़ाई करते हैं, तो intermediate, ITA में तो ITA, डिपलोम तो डिपलोम है, और metric है तो metric बोलना है, company name about heritage available, क्या आप company के बारे में जानते हैं, जो यह कहाँ पर available है, वो आपको बताना है, अगर किसी company के interview में आप जा रहे हैं, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़के जाना है, अगर को aluminum company है, still company है, तो इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकरी रखना है, कि यह क्या बनाती है, ठीक है, कि ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके शेर कीजिएगा और कॉमेंट्स कीजिएगा और आपका दुआए साथ रहे और ये आप सभी लोग के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट कोस्चन जो एरंज किये हैं जो कोस्चन पूचा गया है कंपनी में जबार थाइंक्यू